ध्यान वाहिनी, अध्याय बारह, प्रबोध बारह। ध्यान का शुभ लक्षण, मलिन वासनाओं का उन्मूलन। वासनाओं से अभिभूत व्यक्ति शराबी की भांति इस जगत में घूमता फिरता है। ऐसे लोगों की सत्यासत्य विवेचना बिल्कुल शून्य होती है। वासनाओं की महान सम्मोहिनी शक्ति में डूबे रहने से इसके दुष्परिणाम उनकी समझ में नहीं आते। ऐसे लोग निर्लज्ज होकर विषय सुखों में डूबे रहते हैं। इन सांसारिक सुखों के साधनों को इकट्ठा करने और उनसे आनंद उठाने में व्यस्त रहते हैं। वासनाओं में डूबे रहने वालों की बुद्धि काम नहीं करती। विषय सुखों में निरंतर डूबे रहने से वासनाएं अत्यंत प्रबल हो जाती हैं। इसलिए श्रीमद् भगवत गीता में कर्म फल त्याग पर विशेष जोर दिया गया है। फलों की आशा करते रहने से वासनाओं की वृद्धि होती जाती है। ऐसे लोगों में अहंकार और धूर्तता प्रबल होती है और वे लोग धन प्राप्ति के लिए न जाने कितने अन्याय कार्य करते हैं। धन ही ऐसे लोगों का ईश्वर है। धन आवश्यक अवश्य है, किंतु आवश्यकता से अत्यधिक धन और ऐसा धन जो सुख नहीं देता, उसकी कामना कदापि नहीं करनी चाहिए। इतना ही नहीं, ऐसे व्यक्ति दूसरों से प्रशंसा सुनना चाहते हैं और अपने ऊपर कोई आरोप सुनना पसंद नहीं करते, जिससे उनकी बदनामी न हो। ये भी एक मलिन वासना है। इस जगत के अधिकांश लोग अपनी स्वार्थ सिद्धि हेतु कुछ लोगों की चापलूसी करते हैं और प्रशंसा करते हैं और कुछ लोगों की निंदा भी करते हैं। मानव को इनसे परे रहना चाहिए। चापलूसी और प्रशंसा को पान की पीक की तरह समझना चाहिए, जो थूक दिया जाता है। तभी मानव को वास्तविक सुख मिलेगा। जहां तक निंदा करने का प्रश्न है, देखो, इस जगत के लोगों ने राम, कृष्ण, विष्णु, शिव आदि अवतारी शक्तियों की भी निंदा की है। इन लोगों को भी उन्होंने छोड़ा नहीं। देवताओं की बहुत बुराई करते हैं और उन पर कलंक लगाने का प्रयास भी करते हैं। ऐसे लोगों की नजर में फिर साधारण मानवों की हस्ती ही क्या है। ऐसे दुराचारियों के लिए अपने समान व्यक्तियों की हस्ती कुछ नहीं होती है। उनसे साधारण मानव के लिए क्या आशा की जा सकती है।
गोरी चमड़ी वाले काली चमड़ी वालों की निंदा करते हैं और काली चमड़ी वाले गोरी चमड़ी वालों से घृणा करते हैं। शैव और वैष्णव भी इसी प्रकार एक दूसरे की निंदा करते रहते हैं। जैसे प्रत्येक व्यक्ति को अपना गांव और अपना स्वरूप जिस प्रकार पसंद होता है, आनंद देता है, उसी तरह उसको अपने इष्ट देव का विग्रह, अपना पूजा विधान और पद्धति प्रिय होती है, आनंदप्रद होती है। दुर्भाग्यवश परिणाम ये हुआ है कि एक दूसरे से घृणा करना स्वाभाविक हो गया है। ये भगवत कार्य होते हुए भी मलिन वासना की श्रेणी में आता है। ऐसी अज्ञानता से जो नीच भावनाएं उत्पन्न होती हैं, उनको जप व ध्यान से ही दूर किया जा सकता है। जप व ध्यान की आध्यात्मिक साधना मानव के हृदय में आत्मज्ञान रूपी विशाल भावना जगाकर मलिन वासनाओं को नष्ट कर देती है और पवित्र वासनाओं को प्रोत्साहन देती है। ये मुझे बड़े आश्चर्य की बात लगती है कि मलिन वासनाओं से अनेक प्रकार के कष्ट और दुख उठाते हुए भी मानव इनको अतिक्रमण करने के लिए, इन वासनाओं को नष्ट करने के लिए प्रयत्न नहीं करता। वासनाओं के चक्कर में पड़कर मानव ऐसा सोचता है कि मैं ठीक मार्ग पर हूं और इसलिए वो मलिन वासनाओं से अटूट संबंध रखता है। मुझे आशा है कि यदि वो कम से कम कुछ अच्छे आध्यात्मिक ग्रंथों का अध्ययन करे तो उसके विचार कुछ तो ठीक हो जाएंगे। शास्त्रों की संख्या असंख्य है, जीवन क्षणभंगुर है, कठिनाइयां अनेक हैं। इसलिए शास्त्रों का सार ग्रहण करके उसके अनुसार आचरण करके मलिन वासनाओं से दूर हो जाओ। व्यर्थ की पुस्तकों को पढ़ने से, ऐसे शास्त्रों को पढ़ने से जो तुम्हारे समझ में नहीं आते, और ऐसे भक्ति मार्गों के बारे में अध्ययन करने से जिनके अनुरूप तुम चलना नहीं चाहते, कोई लाभ नहीं है। कम से कम कुछ न कुछ सही मार्ग का पालन करना चाहिए। ऐसा बेकार अध्ययन करना जिसका पालन नहीं करना है, जिसके अनुसार आचरण नहीं करना है, ये भी एक मलिन वासना है। देखो, भारद्वाज ऋषि एक के बाद एक लगातार तीन जन्मों तक वेदों का अध्ययन करते रहे। इसके पश्चात चतुर्थ जन्म में भी उन्होंने वेदों का अध्ययन जारी रखा। तब इंद्र उनके पास आए और उनको ब्रह्म विद्या के विषय में तथा मोक्ष प्राप्ति के रहस्यों के बारे में उपदेश दिया। तब भारद्वाज ने वेदों का अध्ययन बंद कर दिया और कठोरतम ध्यान करने लगे। तत्पश्चात उन्होंने आत्मानुभव किया। अतः बिना उसके रसास्वादन किए ही केवल अध्ययन से कोई भी लाभ नहीं। ऐसी मलिन वासना को भी धीरे धीरे दूर कर देना चाहिए। फालतू अनेक विषयों के बारे में अध्ययन करते रहना भी एक मलिन वासना है।
एक बार महर्षि दुर्वासा भगवान शंकर के पास एक गाड़ी भरकर धार्मिक ग्रंथ लेकर गए। तब नारद ने उनकी तुलना गधे यानी कहावत के गधे से कर दी। पुस्तकों से अत्यधिक अनुराग स्वयं ही एक दुर्वासना है, अवांछनीय अभ्यास है। मनुष्य चाहे ज्ञान की विभिन्न शाखाओं के बारे में सहस्त्रों पुस्तकें एकत्रित कर ले, उनका बोझ ढोता रहे, उन सबको पढ़ भी ले, अध्ययन भी कर ले, किंतु बिना वास्तविक अनुभव के उनकी शिक्षा का रसास्वादन नहीं किया जा सकता, समझ में नहीं आ सकता है। इसे शास्त्र वासना कहते हैं। महर्षि नारद की यह बात सुनकर महर्षि दुर्वासा को ज्ञान हो गया और उन्होंने उन समस्त पुस्तकों को सागर में फेंक दिया और प्रगाढ़ ध्यान करने लगे। देखो, महर्षिगण भी समस्त ज्ञान की प्राप्ति के लिए ध्यान को कितना आवश्यक समझते हैं। साधक चाहे कितना भी ऊंचा हो या नीचा, ध्यान को ही लक्ष्य मानकर उसी के द्वारा संपूर्ण ज्ञान प्राप्त कर सकता है। आत्मज्ञान की उपलब्धि अनेक शास्त्रों के माध्यम से, विद्वता से, सूक्ष्म बुद्धि से और धार्मिक चर्चाओं से नहीं प्राप्त हो सकती। ऐसे लोगों के हिस्से में आत्मज्ञान किंचित मात्र भी नहीं पड़ता। देखो, महर्षि उद्दालक के सुपुत्र श्वेतकेतु एक महान विद्वान व पंडित थे। अपने पुत्र को एक बार अपने सामने बिठाकर महर्षि ने इस प्रकार प्रश्न किया, श्वेतकेतु, जिस शास्त्र का अध्ययन करने से हर चीज के जानने की शक्ति प्राप्त हो जाती है, उसका क्या तुमने अध्ययन कर लिया है? तब श्वेतकेतु ने उत्तर दिया, ऐसा कोई शास्त्र मैंने नहीं पढ़ा है। तब महर्षि उद्दालक ने आत्मज्ञान प्रदान करने वाली अनुपम आत्मविद्या का ज्ञान अपने पुत्र को सिखाया था। इसलिए मानव को अपने मन की प्रवृत्तियां, स्वभाव, आदत और चिंतन शैली को ठीक प्रकार से जान लेना चाहिए। इस प्रकार अध्ययन कर लेने के पश्चात ही मानव अपने मन को अपने अधीन कर सकता है। तभी उसकी स्मरण शक्ति, इच्छा शक्ति और भावना शक्ति की वृद्धि हो सकती है। मन का स्वभाव है चंचलता, वो वायु सदृश है। तभी अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से इस प्रकार अनुरोध किया था, चंचल ही मनः कृष्ण प्रमाथि बलवद दृढ़म तस्याहम निग्रहम मन्ये वायोरिव सुदुष्करम।
मन में चंचलता बहुत है। हे कृष्ण, ये तीव्र गतिशील और शक्तिशाली भी है। उसको अपने अधीन रखना अत्यंत दुष्कर है। तब श्री कृष्ण ने उत्तर दिया, हे अर्जुन, निसंदेह जो तुमने कहा है ठीक है, किंतु निरंतर प्रयास से और वैराग्य से उसको अपने अधीन कर सकते हो। इसीलिए ध्यान का अभ्यास प्रारंभ करो। मन पर अधिकार प्राप्त करने के लिए सर्वप्रथम वासनाओं और कामनाओं का उन्मूलन करना चाहिए, तभी इंद्रियां तुम्हारे वश में होंगी। इन दोनों का उन्मूलन करना एक अत्यंत विशिष्ट मार्ग है। कामनाएं ही मन का उद्वेलन करती हैं। इंद्रियों की ओर जब झुकते हो तो जिस प्रकार कुत्ता अपने मालिक के पीछे पीछे आता है, उसी प्रकार मन भी इंद्रियों के पीछे जाने लगता है। आह, इन्हीं कारणों से जीवन आनंद प्रिय मन और भ्रमित होने वाली इंद्रियों के माया जाल में पड़कर कष्ट उठा रहा है। इन सारी बाधाओं से, इंद्रियों के माया जाल से, कामनाओं के भ्रम जाल से बचाकर मन को अपने अधीन रखने के लिए ध्यान और जप की साधना करो। तभी तुम अपनी इच्छा शक्ति, स्मरण शक्ति और भावना शक्ति की उचित मार्ग में वृद्धि करने में सफल हो सकोगे। ध्यान साधना के बिना मन को अपने नियंत्रण में रखना असंभव है। ध्यान के बिना मन पर नियंत्रण करने का प्रयास उसी प्रकार है जैसे मदमस्त हाथी को डोरे से बांधकर रखने का प्रयास। इसलिए सर्वप्रथम कामनाओं का त्याग करो। इंद्रियों को अपने अधीन रखने के लिए, मन को आत्मा में स्थापित करने के लिए जप और ध्यान अत्यंत प्रधान हैं। जप और ध्यान सिद्धि होते ही सब तुम्हारे वश में हो जाएंगे। कामनाओं का पूर्ण रूप से त्याग कर देना चाहिए। कुछ साधक और ब्रह्म विद्या के विद्यार्थी कुछ कामनाओं को नहीं छोड़ते, अपनी तृप्ति के लिए उनको छोड़ने से इनकार करते हैं। धारणा का अभ्यास करने वाले कुछ गृहस्थ भी अपनी कामनाओं को नहीं छोड़ते, अपनी निजी तृप्ति के लिए उनको छोड़ने से अस्वीकार करते हैं। इससे इन लोगों की शक्ति का अपव्यय होने से साधना में वृद्धि नहीं हो पाती है। ऐसे लोग आध्यात्मिक साधना रूपी सीढ़ी के डंडे पर चढ़कर फिर फिसलकर नीचे गिर पड़ते हैं। मन की ऐसी चंचलता को समाप्त करने के लिए भी ध्यान की अत्यधिक आवश्यकता है। केवल एक इंद्री को अपने वश में रखने से कोई लाभ नहीं है। समस्त इंद्रियों को सभी तरफ से रोकना चाहिए।
यद्यपि ये सर्वप्रथम आवश्यकता है, किंतु पहले पहले अति कठिन प्रतीत होता है और साधक ऊब भी जाता है। किंतु निराश नहीं होना चाहिए। सहनशीलता के साथ प्रयास करते रहने से फल अवश्य मिलेगा। कुछ साधक अपना मनोरथ पूरा न होता देखकर इस साधना का मार्ग त्याग कर अपनी इच्छानुसार साधनाएं करना प्रारंभ कर देते हैं। इसका अभ्यास करना भी छोड़ देते हैं। ये ठीक नहीं है, ये उचित नहीं है।